हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी। अगर आप भी iOS 16.2 अपने आईफोन में अपडेट कर चुके हैं और आपको battery draining issue face करना पड़ रहा है, आपके आईफोन की बैटरी जल्दी ख़त्म हो जा रही है, तो सही वीडियो आप देखना शुरू कर चुके हैं। आपको मैं इस वीडियो में वो सारी सेटिंग करके दिखा दूंगा जिससे आपके बैटरी बैकअप दुगना हो जाएगा और आपके आईफोन्स का battery draining Issue समाप्त हो जाएगी लगभग लगभग। तो आप इस वीडियो में बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपेश कुमार और आप देखना शुरू कर चुके हैं Technoikshvaku चैनल। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन बहुत जल्दी मिल जाए। आप एप्पल प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी वीडियो आप देखना चाहते हैं, आप लेटेस्ट अपडेट रहना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर कंसीडर कीजिए। दोस्तों सबसे पहले सेटिंग की ओर चलते हैं। तो आपको सेटिंग में आपको जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन है फ़ोन, फ़ोन ऑप्शन वाले को खोज लेना है। जैसे ही मिलेगा इस पर टैप करें। उसके बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा वाईफाई कॉलिंग। इसको ये अगर आपके आईफोन में ऑफ है तो इसको ऑन ज़रूर कर देंगे। इससे होगा क्या कि आपका जो फ़ोन है वो हमेशा मोबाइल नेटवर्क पर नहीं रहेगा और आप अपने वाईफाई से कनेक्ट रहेंगे, तो इससे आपके फ़ोन पर कम लोड पड़ेगा और आपकी बैटरी ऑप्टिमाइजेशन अच्छी हो जाएगी, जिससे आपका बैटरी परफॉर्मेंस इन्हेंस हो जाएगा। अब अगर दूसरी सेटिंग की बात करें तो वो सेटिंग ऐप में ही है। सेटिंग में जाने के बाद आपको साउंड एंड हैप्टिक में जाना है। उसके बाद आप एक ऑप्शन देख रहे होंगे दोस्तों, वो ऑप्शन है कीबोर्ड फीडबैक। साउंड और हैप्टिक ये दोनों ऑन है तो इसको आप ज़रूर ऑफ कर दें। इससे होगा क्या कि आपके बैटरी पर एक्स्ट्रा लोड नहीं पड़ेगा। और एप्पल खुद ये मानता है कि आपके फ़ोन में जो साउंड हैप्टिक दिया गया है उस हैप्टिक को ऑफ ज़रूर रखें अगर आप अपने फ़ोन में बैटरी का परफॉर्मेंस बढ़ाना चाहते हैं। अगर आप ये नई चीज़ आई है iOS 16 में, तो अगर लुत्फ़ उठाना चाहते हैं तो आप इसको ऑन कर सकते हैं, लेकिन हाँ अगर हो सके तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा ऑफ ही रखें। इससे आपकी बैटरी बहुत ज़्यादा सेव होगी और battery draining की इशू लगभग समाप्त हो जाएगी। तो आप इसको ज़रूर ऑफ कर दें। दोस्तों अगली सेटिंग पर चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर कंसीडर कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर तुरंत मिल जाए। दोस्तों अगर अगली सेटिंग की बात करें तो वो है आपका ये सब जो ऐप बैकग्राउंड में चल रहे हैं इसको किल ना करें। होता क्या है कि लोग नया नया फ़ोन लेते हैं, उसके बाद सोचते हैं, मैं बहुत लोगों को देखा हूँ कि फटाफट ये सब जो भी बैकग्राउंड में चल रहा है ये एप्लीकेशन को किल करते रहते हैं, ताकि उनको लगता है कि ऐसे करने से मेरी बैटरी अधिक बचेगी, अधिक सेव होगी। लेकिन ऐसा नहीं है, ये उल्टा असर होता है। होता क्या है कि आप जब भी कोई भी ऐप को आप क्लोज कर देते हैं, आप उसके बाद फिर इसको ओपन करते हैं तो आपको और अधिक समय लग जाता है उसको ओपन करने में, तो इस पर एक्स्ट्रा लोड पड़ता है आपके आईफोन पर। जैसे मैंने ये अभी क्लोज किया, उस इतना समय लिया, लेकिन अगर ये ओपन है तो इसको अगर मैं इसको ओपन करूँगा तो देखिए आपको ज़रा सा भी लेट नहीं किया, आपके फ़ोन पर एक्स्ट्रा दबाव नहीं पड़ा। तो इससे आपकी battery draining Issue सॉल्व होगी और आप कोशिश करें कि आप बैकग्राउंड में जो भी एप्लीकेशन चल रहे हैं उसको किल ना करें। हाँ, अगर आप कोई एप्लीकेशन यूज नहीं करते हैं तो उसको आप कर सकते हैं किल, ऐसा नहीं है। इसका आईफोन इतना स्मार्ट है कि इसको खुद पता है कि कौन से चीज़ को आपको रखना है कौन सा को नहीं। जो भी यूज नहीं हो रहा है बहुत दिन तक वो खुद ख़त्म हो जाता है। आप निश्चिंत रहें और इसको बार बार इस तरह से ऐसे किल नहीं करें, इससे आपके आईफोन पर एक्स्ट्रा दबाव पड़ेगा और battery draining की समस्या और बढ़ जाएगी। ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान में रखें कि इसको बार बार किल ना करें। दोस्तों अगली सेटिंग आपको जो करनी है वो है ऐप स्टोर में जाने के बाद आपके आईफोन में जितने सारे एप्लीकेशन है उसको अप टू डेट रखें। सिंपली आपको यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से आपको रिफ्रेश बटन को ड्रैग कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ शो करने लगेगा कि आपको कितना एप्लीकेशन अभी अपडेटेड नहीं है, यहाँ पर आपको आ जाएगा। मैं तुरंत रिसेंटली इसको अपडेट किया हूँ, यहाँ दिखा रहा है। तो इसको हमेशा अपडेट अप टू डेट रखें। इससे होगा क्या कि आपके जो एप्लीकेशंस हैं वो नए रहेंगे, रिफ्रेश रहेंगे और ये आपको जितना हो सके स्मार्ट तरीके से कम से कम battery drain करेंगे। दोस्तों अब नेक्स्ट सेटिंग की ओर चलते हैं। तो आपको सेटिंग ऐप में जाना है, उसके बाद आपको जनरल पर क्लिक करना है। जनरल पर क्लिक करने के बाद आपको बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश रेट एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ इसको आप हो सके तो ऑफ ही रखें, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि पूरी तरह से ऑफ नहीं रखें, कुछ इंडिविजुअल आप ऐप इस्तेमाल करते हैं तो उसको आप वाईफाई पर ही रखें। वाईफाई पर ज़रूर रखें, इससे आपकी बैटरी ठीक चलेगी। आप जो जो ज़रूरत है आप उसी को ऑन रखें, यहाँ परमिशन दें, आप सभी को ऑन नहीं रखें। जैसा कि आप देख रहे हैं कि मुझे जिस जिसका ऐप रिफ्रेश बैकग्राउंड में मैं चाहता हूँ कि ये सब एप्लीकेशन नहीं चले तो उसको ऑफ कर दिया हूँ। आप किसी को जो जो मैं चाहता हूँ कि वो हमेशा एक्टिव रखे उसको मैं ऑन करके रखा हूँ, जैसे व्हाट्सअप, योनो, यूट्यूब, ये सबको मैं ऑन करके रखा हूँ। तो आप भी अपने इच्छा अनुसार जिसको आप जैसा आपका यूज है इसको आप ऑन ऑफ करके रख सकते हैं। ये बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश इंपॉर्टेंट है। मैं तो रिकमेंड यही करूँगा कि पूरी तरह से इसको ऑफ ही कर दें, लेकिन मुझे हालांकि ये सब कुछ का हमेशा ज़रूरत होते रहता है, इसलिए मैं इसको ऑन करके रखा हूँ। आप देख लीजिए कि आपको कौन-कौन सा ऑन और आपको कौन-कौन सा ऑफ रखना है। तो नेक्स्ट सेटिंग की ओर चलते हैं, तो वो भी आपको सेटिंग ऐप में ही है। आपको सेटिंग में जाने के बाद आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में जाना है। डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑटो लॉक। दोस्तों इसको आप कम से कम रखें, या तो 30 सेकंड रखें या 1 मिनट। मैं हमेशा 30 सेकंड पर रखता हूं, लेकिन चूंकि मैं वीडियो बना रहा हूं ये स्क्रीन ऑफ ना हो इसलिए मैं अभी नेवर पर कर दिया हूं। इसके बाद मैं तुरंत 30 सेकंड पर इसको कर देता हूं। मैं ये रिकमेंड आपको यही करूंगा कि आप इसको 30 सेकंड या ज़्यादा से ज़्यादा आप 1 मिनट तक रखें। अगर इसी में एक और फीचर्स है यहाँ पर रेज टू वेकअप। आप अगर आपके फ़ोन में ये ऑन है तो इसको ऑफ ही रखें। इससे होगा क्या कि आप जैसे ही आपका डिस्प्ले ऑफ रहेगा उसके बाद आप जैसे इसको ऐसे कीजिएगा तो ये ऑन हो जाएगा। तो ये मैं इसको पर्सनली पसंद नहीं करता हूँ और ये बैटरी बहुत ड्रेन करता है, तो इसको मैं हमेशा ऑफ ही रखता हूँ। तो मैं आपको ये भी सजेस्ट करूँगा कि इसको आप ऑफ रखें। अगर आपको ऑन ही वैसे करना है तो आपका टैप से कीजिए, एक टैप में तो यहाँ पर ऑन ही हो जाता है, इसको बटन भी कोई नहीं प्रेस करना पड़ेगा। इसलिए आप इसी फीचर्स को ऑन रखें। रेज टू वेकअप को आप इसको सिंपली ऑफ कर दें। दोस्तों नेक्स्ट सेटिंग की ओर चलते हैं, तो वह है डार्क मोड। आप डार्क मोड को हमेशा ऑन रखें। मैं अभी वीडियो बना रहा हूं इसलिए मैं लाइट मोड यूज कर रहा हूं। आप यहां से कंट्रोल पैनल में जा कर के इसको डार्क मोड को आप मैनुअली ऑन रखें। इससे होगा क्या कि आपके फ़ोन में जो भी इधर एक्स्ट्रा पिक्सल्स हैं वो ऑफ रहेंगे। तो एक्स्ट्रा पिक्सल ऑफ रहेंगे तो आपकी बैटरी अधिक चलेगी और बैटरी पर ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा, तो आपकी बैटरी परफॉर्मेंस बढ़ भी जाएगी। ना अगर आप चाहते हैं कि हमेशा डार्क मोड ना रखें तो कम से कम आपको ऑटोमेटिक पर कर दें ताकि सनसेट के बाद ये डार्क मोड हो जाए और आप सनराइज के बाद आपका लाइट मोड हो जाए। तो उसको करने के लिए हम सेटिंग में चलेंगे। सेटिंग में करने के बाद डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में जाएंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है डार्क मोड और लाइट मोड। तो मैं हमेशा डार्क मोड ही प्रीफर करता हूँ। अगर आप चाहते हैं कि सुबह से लेकर के शाम तक लाइट मोड रहे तो बाद शाम होने के बाद डार्क मोड हो जाए तो आप इसको ऑन कर दें। उसके बाद देखिए यहाँ से एक ऑप्शन आ रहा है अनटिल सनसेट टू सनराइज, आप इसको कर सकते हैं, नहीं तो आप कस्टमाइजेशन खुद कर सकते हैं। आप कितना बजे चाहते हैं, कितना बजे से कितना बजे तक आपका लाइट रहे और कितना से कितना बजे तक डार्क रहे। एक तो बैटरी सेव करने के लिए अगर नेक्स्ट सेटिंग की बात करें तो वो है आपका सेटिंग में ही आपको ऑप्शन आपको दिखाई देगा, वो है एसेसिबिलिटी। इसमें जाने के बाद एक आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है डिस्प्ले एंड टेक्स्ट साइज। इसमें आपको नीचे स्क्रॉल करने के बाद एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वो है ऑटो ब्राइटनेस। आप इसको हमेशा अगर आपके फ़ोन में ऑफ है तो आपको ऑन कर दें। इससे होगा क्या कि आपका ज़रूरत के अनुसार आपका डिस्प्ले जितना इसको लाइट की आवश्यकता होगी ये आईफोन खुद आपको लाइट करके देगा, जितने कम लाइट की आवश्यकता होगी वो खुद कर लेगा। इससे आपके बैटरी पर एक्स्ट्रा दबाव नहीं पड़ेगा और आपकी battery drain Issue कम हो जाएगी। और एप्पल खुद मानता है और प्रीफर करता है कि आप लोग इसको ऑटो ब्राइटनेस फीचर को यूज करें। अब तो आप जैसा कि देख रहे हैं यहाँ खुद लिखा हुआ है कि टर्निंग ऑफ ऑटो ब्राइटनेस में affect battery life and long term display में परफॉर्मेंस, इसलिए इसको आप हमेशा ऑन रखें। तो दोस्तों नेक्स्ट सेटिंग की बात करें तो वो है थर्टीन प्रो और फोर्टीन प्रो, प्रो मैक्स डिवाइसेस में सेटिंग दिया गया है। को मोशन डिस्प्ले है उसको ऑन कर देना है। उससे होगा क्या कि आपके फ़ोन में जो आपका रिफ्रेश रेट है वो आपका 120 से 60 पर आ जाएगा। 60 पर आने के बाद आपकी बैटरी की स्थिति और अच्छी हो जाएगी। तो इसको आपको ऑन करने के लिए आपको जाना है एसेसिबिलिटी ऑप्शन में ही, और मोशन पर जाने के बाद आपको एक नीचे आपको एक और लिमिट फ्रेम रेट का ऑप्शन दिखाई देगा, उसको सिंपली ऑन कर देना है। क्योंकि ये iPhone 13 है इसमें वो ऑप्शन नहीं है, लेकिन आपको 13 प्रो और प्रो मैक्स 14, 14 प्रो मैक्स ये सब में ऑप्शन दिख जाएगा, तो इसको आप ऑन करके ज़रूर रखें। तो फाइनली वो सेटिंग हम लोग पहुंचने वाले हैं पर में सबसे ज़्यादा battery drain करता है वो है नोटिफिकेशन सेक्शन। तो हम लोग सेटिंग में जाने के बाद नोटिफिकेशन पर जाएंगे और आप जैसा कि देख रहे हैं कि मैं कुछ कुछ नोटिफिकेशन को शेड्यूल करके रखा हूँ, तो आप कोशिश ये करें अपने ऐप को यहाँ पर आप मैनुअली ऑन ऑफ कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं ये सारे मैं, मैं नोटिफिकेशन ऑफ कर चुका हूँ। जिसका जिसका नोटिफिकेशन मुझे चाहिए उसको मैं ऑन करके रखा हूँ और बाकी सबको ऑफ कर दिया हूँ, क्योंकि ये ऐसा सेक्शन है इसमें सबसे ज़्यादा battery drain करती है और ये बैटरी के परफॉर्मेंस को ख़राब करती है। तो आप शेड्यूल समरी कर सकते हैं। जैसा कि मैं इतना सारा समरी लगा चुका हूँ कि मुझे फर्स्ट नोटिफिकेशन सात बजे सुबह में चाहिए, उसके बाद दिन भर नहीं चाहिए। अगर आप अपने अनुसार बारह बजे, एक बजे, दस बजे आप चाहते हैं तो कर लें। दूसरा नोटिफिकेशन मुझे पाँच बजे चाहिए होता है तो मैं पाँच बजे करके रखा हूँ। तीसरा आठ बजे था उस था उसके दस बजे इसको रात को, और पाँचवा ग्यारह बजे रात को। इसके बाद मुझे नोटिफिकेशन नहीं चाहिए होता है तो मैं इतना ही सेट करके रखा हूँ। इस नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में जा कर के आप बहुत ही बारीकी से सब सेटिंग कर लें, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा battery drain करने वाला सेक्शन है। तो अब नेक्स्ट सेटिंग की बात करें तो वो है मेल ऐप में आने। दोस्तों मेल वाले सेक्शन में आने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वो है अकाउंट्स। अकाउंट्स में जाने के बाद आपको फेच न्यू डेटा, ये पुश है, इसको सिंपली ऑफ कर देना है। उसके बाद आप इसको मैनुअली कर दीजिए। मैनुअली करने के बाद आप आई क्लाउड में जाने के बाद इस, ये सारे सेटिंग को मैनुअल कर दीजिए। उसके बाद जीमेल वाले को भी मैनुअल कर दीजिए। आप अगर ऑटोमेटिक चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, लेकिन हमेशा वाले सेक्शन को कभी नहीं करें। ये है हमेशा आपके बैकग्राउंड में ये काम करते रहेगा और आपकी बैटरी को खाते रहेगा, इसलिए आप ये सारी सेटिंग्स ध्यानपूर्वक कर लें। अगर आप मैनुअली नहीं चाहते हैं तो आप आवरली कर लीजिए, एवरी थर्टी मिनट्स कर लीजिए, एवरी फिफ्टीन मिनट्स, जैसा आपका रिक्वायरमेंट है वैसा आप इसको सेटिंग कर सकते हैं। तो नेक्स्ट सेटिंग में चलने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, लाइक शेयर जरूर करें। सेक्शन सेटिंग की बात करें तो वो है लोकेशन से रिलेटेड। ये ऐसा सेक्शन है लोकेशन, इसमें सबसे ज़्यादा battery drain करती है और बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसको आप बहुत ही सावधानी से देखें और इसको आप सेटिंग करें। ये सेटिंग कर लीजिएगा तो आपका लगभग लगभग battery draining Issue समाप्त हो जाएगी। इनको दोस्तों इस सेटिंग को करने के लिए आपको प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में जाना है। सिक्योरिटी में जाने के बाद आपको लोकेशन सर्विसेज दिखाई दे रहा है सबसे ऊपर, इसको टैप कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से देखना है कि ये सारे जो एप्लीकेशंस है इसको आप अलाउ करते हैं या नहीं। जैसे ऐप स्टोर में क्या ज़रूरत है लोकेशन का, इसको मैं ऑफ कर दिया हूँ। यहाँ से आपको कैमरा में using the using the app कर सकते हैं, मर्जी के अनुसार मैनुअली सेट कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि कोई कोई एप्लीकेशन को जब मैं यूज़ करूँ तो ज़रूरत है, की ज़रूरत है तो आप उसको वाइल यूजिंग द ऐप कर सकते हैं, बाकी इसको ऑफ कर सकते हैं। जैसे मुझे फ्लिपकार्ट में कोई ज़रूरत नहीं है लोकेशन का अभी, तो मैं इसको नेवर कर दूंगा, लेकिन जब मैं ऑर्डर करूंगा तो वहाँ पर ज़रूरत होता है, इसलिए मैं इसको वाइल यूजिंग द ऐप पर रखता हूँ। ऑप्शन में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करने के बाद एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वो है वेदर। वेदर में जाने के बाद इसको आप नेवर पर कर दें, इसको आप हमेशा नेवर करके रखें। उसके बाद अगर आप चाहते हैं आप ऐसा विजिट यूज करते हैं जिसमें आपको लोकेशन और आपको टेम्परेचर आपको ये देखना है, तो इसको सिंपली क्लिक करने के बाद आपको एडिट वाले सेक्शन में जाना है। एडिट में जाने के बाद आपको अपना खुद लोकेशन सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पर अपना गया सिलेक्शन कर लिया हूँ और ये अब ज़्यादा फोर्सफुली ये लोकेशन ट्रैक नहीं करेगा और हमेशा गया कहीं लोकेशन दिखाएगा। सेटिंग पहले सेटिंग में ये सर्च करते रहता था और अपने इच्छा अनुसार के बाद बदलते रहता था और लोकेशन चेंज करते रहता था, जिससे battery draining काफ़ी हो जाती है। शेयर माई सेटिंग में फिर से पुनः आने के बाद एक और ऑप्शन है शेयर माई लोकेशन। तो ये लोकेशन अगर आप शेयर करना चाहते हैं तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। ये क्या होगा कि आपके अगर फ़ोन चोरी हो जाएगा तो ये काफ़ी मदद करेगा, तो इसको आप ऑन रख सकते हैं। उसके बाद लोकेशन अलर्ट में तो इसको अगर आप ऑन रखना चाहते हैं तो ऑन रख सकते हैं और नहीं तो इसको सिंपली ऑफ कर सकते हैं। तो मुझे इसको ऑन रखना है, इसलिए मैं, मैं चाहता हूं कि मेरा लोकेशन जो है मैप में दिखे, इसलिए मैं इसको ऑन रखा हूं। अगर आपको आप कहीं नहीं ले जाते हैं फ़ोन को, घर पर ही यूज़ करते हैं, अगर घर पर रखते हैं तो इस ये सारे ऑप्शन को आप ऑफ करके रखें। सेटिंग की तो अगली सेटिंग की बात करें तो वो है आप अपने डिस्प्ले पर जो एडिशनल विजिट लगाते हैं वो बहुत ज़्यादा बैटरी कंज्यूम करती है, तो आप कोशिश करें कि सेट करके अनुसार इसको सेट करके रखें। क्योंकि देख रहे हैं कि मैं इसको लोकेशन वाले को सिर्फ रखा हूँ और एक बैटरी वाले इन्फॉर्मेशन को रखा हूँ। आप जितना ज़्यादा इस पर विजिट यूज कीजिएगा ये आपका ज़्यादा से ज़्यादा battery drain करेगी। मैं तो रिकमेंड करूँगा कि आप इसको अगर ज़रूरत नहीं है तो नहीं यूज़ करें, एक दो ही यूज़ कर रहा हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहा हूँ। तो आप अपने इच्छा अनुसार इसको सेट कर कर के रखें और अगर आप नहीं चाहते हैं कि ये हो तो आप इसको हटा दें, आपकी बैटरी अधिक सेव हो जाएगी। अगली अब अगर अगली सेटिंग की बात करें तो वो है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में ही है। इसमें जाने के बाद आपको लोकेशन एंड सर्विसेज में जाना है। उसके बाद आप देख रहे हैं एक नीचे है सिस्टम सर्विसेज, इसमें जाने के बाद आपको ये सब बहुत सारे आपको ऑन रहेंगे, ठीक है। इसको आप अपने अनुसार जो जो जिसको आप परमिशन देना चाहते हैं इसको ऑन रखें। जैसे मैं होम किट अलर्ट कोई ज़रूरत नहीं है, लोकेशन बेस्ड अलर्ट ये सबको मैं ऑफ कर चुका हूँ, एप्पल बाई मर्चेंट ये सबको ऑफ कर चुका हूँ, कंपास कैलिब्रेशन को भी अगर आप ऑफ करना चाहते हैं तो ऑफ कर दीजिए, ये बहुत ड्रेन करता है बैटरी इसको। उसके बाद में एक और ऑप्शन है फ़ोन एनालिटिक, तो आईफोन एनालिटिक को भी ऑफ कर दें, लेकिन मैं इसको ऑन इसलिए रखता हूँ ताकि मुझे बैटरी साइकिल काउंट करना होता है, इससे बैटरी साइकिल कितना बार चार्ज हुए ये काउंट करने के लिए मैं इसको ऑन रखता हूँ। आप इसको ऑफ या ऑन रख सकते हैं। एक और ऑप्शन है वो है सिग्निफिकेंट लोकेशन। एप्पल हमेशा ऑफ रख सकते हैं, लेकिन एप्पल के अनुसार अगर आप इसको ऑन रखते हैं तो ये आपके बैटरी ऑप्टिमाइजेशन में बहुत सहायक होगी और बैटरी चार्जिंग में तो इसको आप ऑन ही रखें। की बात करें, आखिरी सेटिंग की बात करें तो वो है लो पावर मोड। जैसे ही आपका बैटरी थर्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट हो जाए तो आप कंट्रोल पैनल में जा कर के इसको सिंपली आप पावर को ऑन ऑफ कर सकते हैं, लो पावर मोड को ऑन कर सकते हैं। इससे होगा क्या कि एक्स्ट्रा जो भी एक्टिविटी आपके आईफोन आपके होगा उसको ऑफ कर देगा और आपकी बैटरी की स्थिति अच्छी हो जाएगी। तो फिलहाल में आपको चार्जिंग की सुविधा नहीं है, वहाँ पर आपकी बैटरी अधिक चलेगी तो आप इसको ऑन कर सकते हैं, ऑफ कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसको ऑफ ही रखता हूँ क्योंकि अभी मुझे ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको जब भी लगे बीस परसेंट हो जाए और तीस परसेंट हो जाए तो आप इसको ऑन कर दें। आप इसको ऑटोमेटिक ऑन ऑफ भी कर सकते हैं कि आप इनको करने के लिए मैं अगले वीडियो में ज़रूर बताऊंगा कि आप इसको कैसे सेट कर सकते हैं। ये था ये था आपके आईफोन से रिलेटेड Draining Issue को सॉल्व करने से संबंधित एक वीडियो। जब आप iOS 16.2 या 16 पर शिफ्ट किए हैं तो आपके साथ ये समस्या हो रही होगी, तो आप ये सब सेटिंग करने के बाद आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं और आपकी बैटरी की स्थिति बहुत अच्छी हो जाएगी। जहां आपका फ़ोन एक दिन चलता था वहां आपको डेढ़ दिन चलना शुरू हो जाएगा, और जहां आपका डेढ़ दिन चलता था तो वो दो दिन तक चलना शुरू हो जाएगा। तो आप इस तरह के वीडियो देखते रहिए और इस चैनल को कंसीडर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक करिए, शेयर कीजिए। Thank you.